जी दोस्तों नमस्काय सर्शीका असलाम अलेकूम स्वागता है आपका हमारे चैनल अशीश आयरवेदिक सेंटर पर दोस्तों आज एक आयरवेद का महायोग आपके लिए लेकर हाजर हुआ हूं महा कमश्वर इस योग का नाम है और इसको जो गृंत में इसका जो विवरन है यो लिखा गया है कि जो भी कोई इसका सेवन करता है वो सो इस्तरियों के साथ रमन करने की समरता रखता है ये योग बड़ापे को नाश करता है मौत को जीतने वाला योग है और ये जितनी भी आपने हस्त मैतन करके अपनी बच्पन की गल्तियां के करके जो विर्या को ना मातरा ये एक मनजून बनेगा दो ग्राम की मातरा अगर सुबा शाम श्री मिले दूद के साथ खाएंगे तो इसके साथ पर मे पुराना बुखार अरुची जिसको बूखनी लगती वायू दमा खांसी रेशा दातो शिंता जिसको दात पढ़ना कहते हैं सब ठीक होंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक जारश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और नीचे दिये गए बेल का बटन जरूर दबा दें सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो आपको असानी से मिलती रहे तो दोस्तो ये वाक्या ही आईरवेद का महा योग है जो लोग भी इसको खाएंगे इसके गुन आप खुद गाएंगे और दूसरों को भी आईरवेद की शक्ती के बारे में बताएंगे के वाक्या में आईरवेद के अंदर आज भी ऐसे ऐसे योग हैं जो पड़े हुए हैं जो बंदे को काया पल्ट नुसके हैं जो वो काम करते हैं जो आपके पैर के नाखुन से लेके सिर के बाल तक कोई रोग नहीं शोड़ता बहुत सारे आईरवेद के अंदर एसे नुसके हैं जो काया कल्प कर देते हैं पहले हैं जो सबसे पहले इापको सिंबल के फूल जो है ज death काम मौसम होता है फूलों का उस टैमें कठा करके रखनी हैं भूप सारे अरline पे भूब इस को इस घो जाते हैं एसकैंश को य hasuk पीस्तावर अनौसाइ नपाली स्तावर जो पीरी स्तावर पंसारी से मिल जाती है, सिंबल की जड, सिंबल के फूल लेने है, सिंबल की मुसली भी लेनी है, मग लेनी है, कौँच बीज लेने है, हरर लेनी है, बड़ी वाली, संगाडे लेने है, खुश्क जो सूखे हुए पंसारी से मिलते हैं, आमल चार जात जिसको दाल चिनी इलाइची बड़ी नाग केसर और तमाल पत्र बोलते हैं ये लेने हैं कपूर लेना है भीमसैनी कपूर बढ़िया वाला बंच लोचन जो असली बंच लोचन मिलता है बलैक कलर का वो लेना है केसर लेना है कश्मीरी बढ़िया वाला मस्तगी रू लेना है जावितरी लेनी है कस्तूरी लेनी है आपको चव लेना है और शिंगरफ की बसम लेनी है मैं लास्त में बता हूंगा कैसे तियार करनी है काला जीरा लेना है और आपको लेना है तेज पत और नील कमल लेना है बदाम की गिरी लेनी है पिस्ता लेना है चिलंगोजे ल काईफल तालम खाना जाइफल उतंगन के भीज समून्दर चोँ और लोग बंब बसमे लेगे हैं और य। लेना है इसके अंदर आपने लग लग किया हुआ है इसको थोड़ा थोड़ा सभी को कठा करके चुमच चुमच टालके खरल करते जाएं उसके बाद लास्ट में आप इसके अंदर अबरक की बसमें वो मला दें और इसको किसी अच्छे कांच के मरतमान में रखके जितना इसका वजन बना है उसके डबल आप शयाद मला दें अच्छे वाला शयाद होना चाहिए देसी मक्खी का जो जबड़ी हो चाहिए चोटी मगर यह खांड चीनी मिला नहीं होना चाहिए तो इसकी मात्रा मैंने वीडियो के शुरू में बता दी आपको दो तोले की इसकी मात्रा है 20 ग्र इसे नहीं जारा ठीक हो जाता है जो बाल आपके बिना एज के पहले उमर के पहले सफेद हो गए हैं शयाद जाते हैं काले हो जाते हैं वायू जो पेट में गैसे बनना वायू बनना वायू दोश विगड़ना वो ठीक हो जाता है दमा ठीक हो जाता है खांसी ठीक हो जाती ह तमाम स्रीर के रोग जो हैं इससे ठीक हो जाते हैं इसको बना कर इस्तमाल करें और आयरवेद का चमतकार देखें कि जहां पर अलोपेथी दवाई काम नहीं करती आयरवेद में ऐसे नुसके पड़े हैं जो इस रोग को जड़ मुल से खतम ही नहीं करते हैं बलकि आपको एक जीवन देते हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेर करना ना बूलें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शुक्रिया